हेलो गाइज गुड मॉनिंग जैहिंद सुपरभाद कैसे हैं आप सब लोग आप सब अच्छे होंगे आज का मेरा बलाग होगा गुडगाओं का मैं जा रहा हूं गुडगाओं और गुडगाओं में जो साइबर सिटिया है वहां कि आज को दिरिश दिखाऊंगा आपको तो बने रहे बलाग पे जैहिंद आप सब्सक्राइब अजुदुदुदुन इस आप फ्राई करते हो तो गाइज है तो गाइज यह था छोला जो आप खाते रहते हैं ऐसे मिलाते हैं हाथों से जो कैसे आपने देख लोगी एक चोला बनाने वह रहा किए सुबास और यही तो बड़ा है कि टेस्ट लेके खाते हो एक्दम ऐसे खाते हो जैसे कोई बड़ी आइटम बनी गई हो तो जेकि यह तो उसा जीजिबू को आइजिन बनानी की कोजित करिए मत खाया करें यह रोड पर बनी गई है एक मिंट भाई रोड क्रास करदा था तो फाइनल गाइज हम गाड़ी में बैठ गये और जा रहे हैं अब तेरे बिना यहां मेरी सांसे जैसे बिना निन्या कि राते हैं और तुही मेरे दिल की रसा है तेरे बिना दिल विक पाहता है तेरी आखों का काजल ना फेले रब कभी भी तुझे तना प्यार दूँँआ तेरी खुशियों की खातर ये दुनिया मैं मेरी एक पल में वार हूँ सुन जरा मेरे पास है अब बैठे हैं अंबियां दिल के धर्मियां बारशे हैं बारशे हैं तेरी बातों पे मैंने सजा लिये दुनिया में अहां दिल के धर्मियां इनुटेक्ट साइबर पार्क बारशे हैं बारशे हैं बारशे हैं और यहां अंदर जाके देखा तो आपने बाप बड़ी बिल्डिंग है यह तो काई साइपर सिटी गुड़गाव में हार्क दिक्साव किताब का यह देखो यहां पर जो पार्किंग होती है गाडियों की डबल डबल में होती है लिफ्ट के जरिए एक गाड़ी नीचे तो दूसरी गाड़ी उसके उपर देखो बने हैं पार्किंग है आपको मैं दिखाऊँगा कैसे चड़ा दे गाड़ी को अभी आप यह सोचो कि गाड़ी उपर चड़ी कैसे एक गाड़ी नीचे उपर है और उपर टंगी हुई है देखा जाए तो इस अब ये गाड़ी चड़ रही उपर दो चेक से हैंडल है महां से आपरेट होती है गाड़ी चड़ रही है उपर जगा दे रहे हैं दूसरी जाड़ी को यह गाड़ी इसके नीचे लगेगी यह पार्किंग करने का तरीका साइबर सिटी गुर्गाओं की टेक्नालोजी यह चड़ गई गाड़ी पार्किंग लग गई पुकाहिस आपने देख लिया कि गाड़ी कैसे चकप होती है उपर के रहे हैं दो दो पार्किंग मतब हैं पुरा जगा का पुरा जो है इन्होंने सूप योग किया हुआ है यह जेक बार रगा के दो गड़ियां हमेशा एक जिगा पे फार्क हो जाती है एक के उपर एक यह कोई आ जाता है तो चाबे यह जमा हो जाती है और यहां से जो पहले आता तो उसको गाड़ी निकाल दी जाती ही बागी गाड़ी आपको जग पर शाम को निकलती है आफिस बोड़ा है यह बैस्मेंट का तीसरा बैस्मेंट ही है यह देखो गाइस डिली के रोड़ों की हर्याली अब दिली में इतने पैड़ है पोड़े हैं कि पूछ मताब पर गर्मी भी ज्यादा होती है और पैड़ पोड़ी भी बहुत ज्यादा हर्याली बहुत ज्यादा है यहां पर देखो आप तेख सुदेश में कितने पैड़ रास्ते की पिल्कुल चारों तरफ पेड़ी पेड़े और यह देखे यहां पर गाईज जितने भी यहां पर वर्कर्स होते हैं जो बड़े-बड़ी कंपनियों में काम करते हैं वो ऐसे रोड पर धावे पर खनक आते हैं और अपना जिनकी बासर करते हैं यह जिनकी हिसी है द सब्सक्राइब कि अब पहुंचा हूं बारा घंटे बाद सुबाट बजी गया था और अभी आट बजी लोट रहा हूं है कि यह नोगे वाई कि जैहिन अब पहुंचा हूंगा जैहिन दुख्टा